नमस्कार, ये पीबीएनएस की हिंदी सेवा है और आप सुन रहे हैं टुडे एन आई ऑन। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह के मार्गदर्शन में गृह मंत्रालय भारत की आजादी के 75 साल और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 126वीं जयंती मनाने के लिए 17 से 23 जनवरी 2023 तक आजादी का अमृत महोत्सव प्रतिष्ठित कार्यक्रम सप्ताह मनाएगा। केंद्रीय विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी 17 से 19 जनवरी तक सैन सल्वाडोर का दौरा करेंगी। इस दौरान वे सैन सल्वाडोर के राष्ट्रपति से मुलाकात करेंगी और विदेशी मामलों, संस्कृति और अर्थव्यवस्था के मंत्रियों के साथ बैठक करेंगी। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण और मत्स्य पालन, पशुपालन एवं डेयरी राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन केरल के त्रिशूर जिले के कोडुंगल्लूर स्थित श्री भगवती मंदिर में दर्शन करने के लिए कोडुंगल्लूर जाएंगे। एकनाथ शिंदे और उद्धव ठाकरे के बीच विवाद जारी रहने के कारण निर्वाचन आयोग शिवसेना के चुनाव चिन्ह और नाम विवाद पर सुनवाई करेगा। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर करियप्पा परेड ग्राउंड दिल्ली कैंट में एनसीसी गणतंत्र दिवस शिविर का दौरा करेंगे। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग जैन तीर्थ मुद्दे को हल करने के लिए आज सुनवाई करेगा। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कोडरमा से राज्य में यूपीए सरकार के तीन साल पूरे होने के अवसर पर खातियानी जौहर यात्रा के दूसरे चरण की शुरुआत करेंगे। तृणमूल कांग्रेस के अध्यक्ष ममता बनर्जी तुरा में एक जनसभा को संबोधित करने के लिए मेघालय जाएंगी। उत्तर प्रदेश राज्य वाराणसी में चार दिवसीय हॉट एयर बलून और बोट रेसिंग महोत्सव की मेजबानी करेगा। महाराष्ट्र के फैजपुर जलगांव जिले में दिन भर की लेवगामबोली की बैठक होगी। राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी एनटीए यूजीसी नेट 2023 पंजीकरण को समाप्त करेगा। राष्ट्रीय मुफ्त विद्यालय शिक्षा संस्थान यानी एनआईओएस कक्षा दसवीं और बारहवीं परीक्षा 2023 के लिए पंजीकरण प्रक्रिया बंद करेगा। पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप 2023 ग्रुप स्टेज में दक्षिण कोरिया और जापान के बीच भुवनेश्वर में शाम पांच बजे मुकाबला होगा, तो वहीं जर्मनी और बेल्जियम के बीच भुवनेश्वर में ही शाम सात बजे मैच खेला जाएगा। देश और दुनिया की सभी बड़ी खबरों के लिए जुड़िए prasar bharati न्यूज सर्विस से। धन्यवाद।